हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इंफॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय की तरफ से। Ministry of culture government of India के अंडर ये रिक्रूटमेंट आती है। शुरुआत में कॉन्ट्रैक्ट बेस पे रहेगी, लेकिन ये रिक्रूटमेंट आगे जाके परमानेंट भी हो सकती है। और अंडर पेंशन स्कीम ये रिक्रूटमेंट है, यानी कि अगर आपका सिलेक्शन होता है, आगे बढ़ती है आपकी जॉब, तो यहाँ पे आपको जो है वो पेंशन भी ज़रूर मिलेगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर ये जॉब आती है, परमानेंट एक तरह से sarkari naukri आप इसको जो है वो बोल सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया से जो है आवेदन मांगे गए हैं। आप इंडिया की किसी भी स्टेट किसी भी जगह से आते हैं तो इस sarkari naukri के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की दोस्तों फीस मात्र सौ रुपये रखी गई है। बाकी S C S T P W D candidate को सौ रुपये की फीस भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, वो फ्री में जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। ऑफलाइन मोड से दोस्तों आपको आपकी एप्लीकेशन जो है वो भेजनी है। डिटेल में हम लोग बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कैसे आपको अप्लाई करना है, कहाँ पे एप्लीकेशन भेजना है, सभी चीज़ों के बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। तो यहाँ पे दोस्तों अलग अलग वैकेंसीज है, हालांकि वैकेंसीज इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर जो है वो कर सकते हैं। हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट के लिए रिक्रूटमेंट है, स्टेनोग्राफर के लिए है, उसके अलावा driver के लिए है, जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर के लिए है, इलेक्ट्रिशियन के लिए है, और उसके अलावा जो है वो सफाई कर्मचारी की भी रिक्रूटमेंट है। बात करें दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कि क्वालिफिकेशन की, सबसे पहले तो हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट के लिए एमएससी हॉर्टिकल्चर, एमएससी एग्रीकल्चर वाले अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर के लिए अगर आपने दसवीं पास करी हुई है या आपने ट्वेल्थ करी हुई है, 80 वर्ड पर मिनट की आपकी इंग्लिश में जो है वो शॉर्ट हैंड में 40 वर्ड पर मिनट की टाइप राइटिंग स्पीड है, आप बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर क्लर्क के लिए यहाँ पे मैट्रिकुलेशन मांगा गया है, लेकिन अगर आपने ट्वेल्थ करी हुई है, आप ग्रेजुएट हैं, जरूर आवेदन कीजिएगा जूनियर क्लर्क की पोस्ट के लिए। driver के लिए दोस्तों यहाँ पे जो है वो वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, मोटर कार नॉलेज चाहिए, मोटर मैकेनिज्म की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए और चार साल का कम से कम एक्सपीरियंस मांगा गया है ड्राइविंग में। आप driver की पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन होने पर अच्छा खासा सैलरी मिलेगा आपको ग्रेड पे के साथ। जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है सिविल इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर की रिक्रूटमेंट है जिसमें कि डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल में, या आपने बी बी टेक कर रखी है, आप बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन के लिए आईटीआई सर्टिफिकेट जो है वो मांगा गया है, साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस। और सफाई कर्मचारी के लिए सिर्फ प्राइमरी पास होना अनिवार्य है, यानी कि सफाई कर्मचारी के लिए अगर आपने जो है वो पाँचवीं कर रखी है, दसवीं कर रखी है, आप बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात करें दोस्तों, यहाँ पे जो है वो अलग अलग ग्रेड पे के साथ आपको सैलरी जो है वो मिलने वाली है। हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट के लिए अट्ठाईस सौ रुपये का ग्रेड पे, ट्वेंटी थाउजेंड की सैलरी। तो यहाँ पे दोस्तों अगर कुल मिला के बात करी जाए तो यहाँ पे सैलरी आपको जो है वो थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा ही जो है वो मिलने वाला है अगर आपका सिलेक्शन होता है। बाकी अलग अलग पोजीशन के लिए अलग अलग सैलरी का क्राइटेरिया है, आप आके रीड करिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए सारे इंपॉर्टेंट, ताकि आपको कहीं और जाके नोटिफिकेशन रीड करने का ज़रूरत ना पड़े। बात करें दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट की, तो एज लिमिट रखी गई है अठारह से पच्चीस साल हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट के लिए, स्टेनोग्राफर के लिए अट्ठाईस साल, क्लर्क के लिए छब्बीस साल, driver के लिए तीस साल और इसी तरह जो है वो अलग अलग पोजीशन के लिए अलग अलग एज का क्राइटेरिया रखा गया है, जो कि आपको खुद भी चेक करना पड़ेगा।
अब आते हैं दोस्तों मेन बात पे कि अप्लाई जो है वो कैसे करना है, लेकिन उससे पहले एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में जो है वो बात कर लेते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस दोस्तों मात्र सौ रुपये रखी गई है। अगर आप आते हैं जनरल से, ओबीसी से, बाकी अगर आप आते हैं S C, S T, P, physically handicap, तो आपको किसी भी तरह की फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। और जिन लोगों को पे करनी है उनको डिमांड ड्राफ्ट या पोस्टल ऑर्डर के थ्रू पे करनी है। जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो उसके लिए जो है आपको Application Form डाउनलोड करना होगा, उसके साथ आपका जो डिमांड ड्राफ्ट है वो लगाना होगा, साथ में सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फ़ोटो कॉपीज़ लगानी है, एक पिक्चर अटैच करनी है और उसके अलावा दोस्तों जो है आपको दो तीन पिक्चर्स एक्स्ट्रा जो है वो अटैच करनी है और एक एनवलप आपको अटैच करना है जिसमें आपके घर का एड्रेस हो, जहाँ पे आपको कॉल लेटर वगैरह आएगा जिसमें कि आपको बुलाया जाएगा, रिटन टेस्ट या ट्रेड टेस्ट कुछ भी लिया जाता है उसके लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो पॉइंट्स हैं, ये हमेशा याद रखिएगा कि आपको एक एनवलप जो है एक्स्ट्रा डालना है अंदर अपना घर का, यानी कि अपना एड्रेस लिख के, ताकि आपकी एप्लीकेशन जो है जब आप अप्लाई करें उसके बाद अगर आपको कॉल लेटर भेजा जाए तो वो उसी एनवलप में डाल के जो है आपको कॉल लेटर भेज देते हैं। कुछ लोग ये गलती करते हैं, वो नहीं भेजते हैं, इसी वजह से जो है वो कई बार जो है आपको जो उनकी तरफ से होता है वो नहीं आता है। ऑनलाइन प्रोसेस में अलग चीज़ होती है, लेकिन ऑफलाइन में आपको अपना एनवलप जो है एक ब्लैंक एनवलप ज़रूर भेजना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको डिमांड ड्राफ्ट जो है वो भेजना है तो वो फेवर में रखिएगा डायरेक्टर IGRMS और पेबल रखना आपको भोपाल में। बाकी S C S T candidate तो बिना डिमांड ड्राफ्ट के भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर आपको डिमांड ड्राफ्ट नहीं बनवाना है तो आप पोस्टल ऑर्डर के थ्रू भी जो है वो सौ रुपया जो है वो भेज सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है, और आपको भेज देनी है अपनी एप्लीकेशन यहाँ पे डायरेक्टर इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में आपको एप्लीकेशन भेजनी है, लेकिन आपकी लोकेशन अक्रॉस इंडिया रहने वाली है। तो ये तरीका है दोस्तों अप्लाई करने का। बाकी सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ पे वेबसाइट पे जाएंगे, Application Form आपको जो है उसका लिंक अलग मिलेगा, नोटिफिकेशन का अलग मिलेगा। Application Form को फिल करके साथ में जो है अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटो कॉपीज़ लगा के अटैच करके भेज दीजिए उनके बताए हुए एड्रेस पे। अगर आप जो है वो शॉर्ट लिस्टेड होते हैं, आपकी एप्लीकेशन जो है वो 21 दिन के अंदर वहाँ पे पहुँच जाती है, तो आपकी एप्लीकेशन जो है उसको देखा जाएगा। अगर उनको लगता है कि आपको बुलाना चाहिए तो इंटरव्यू के लिए या रिटन टेस्ट के लिए आपको जो है वो कॉल लेटर भेजा जाएगा, आपको बुलाया जाएगा और आप जाके इंटरव्यू जो है या रिटन टेस्ट जो है वो दे सकते हैं। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। एक तरह से जो है आप Government Of India की रिक्रूटमेंट इसको बोल सकते हैं, सेंटर की ये रिक्रूटमेंट है, बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ज़रूर आवेदन कीजिएगा अगर आप एलिजिबल होते हैं तो। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए और ज़्यादा Job Update के लिए हमारी वेबसाइट को विजिट करिए। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखें।